नमस्कार मैं हूँ आपके साथ इशा निगी और आप देख रहे हैं News Nation का Digital Platform कलाई पर रेशमी धागा बादने वाला त्योहार इस बार 11 से 12 गर्स को मनेगा लेकिन क्या आपको पता है कि ये रेशम बनता कैसे है और आता कहां से है इस सवाल का जवाब आपको चार घंड में मिलेगा पूरे देश में रेशम की जो चमक है उसमें एक बड़ी हिस्तिदारी इस प्रदीश की है खासतोर पर देश में कुल तसर सिल्क उतपादन में 76.4 फीस्ती हिस्सा चार घंड का है तसर सिल्क की खेती, उतपादन और कारुबार में पूरे देश में 3,50,000 लोग जुड़े हैं और इनमें से 2,20,000 लोग अकेले ज़ारखन के हैं यहां का तसर सिल्क देश के अलग-अलग हिस्तों के अलावा लगभग 10 देशों में पहुँशता है दरसल इस प्रदेश की आबो हवा तसर रेशम की कीड़ों के पालन प्रजरन के लिए सबसे अनुकूल है इसके लिए समाने तोर पर 30 डिग्री सेल्सेस तापमान की स्तरुवत होती है और जारखन के सालतर इलाकों की अगर बात कर जाये तो साल के 365 दिनों में 175 से 180 दिनों तक तापमान इसी के आस पास रहता है तसर रेशम की कीड़ों की पैदाईश के लिए अर्जुन आसन और साल के पेड़ सबसे जादा उप्युक्त माने जाती है और जारखन में ये पेड़ बहुत आयतने है पिछले अगर दो दशकों की बात करें यानि की 20 सालों की बात करें तो देश विदेश में जारखन के कुचाए सिल्क की सबर्दस धाक कायम हो गई है इस खास किस्म के रेशम की जापान, फ्रांस, जर्मनी के साथ साथ कई देशों में बहुत अच्छी टिमांद है जारखन में रेशम के उतपादन में जुटें लोगों को सबसे जादा तकनी की मदद केंद्रे रेशम बोर्ट से मिली है मुखेबंतरी हेमंत सुरे ने बीते हफ्टे राची में वर्ल्ट्रेड सेंटर की अधारशीला रखते हुए ये उमीद जताई है कि सेंटर के सरी हमारे धर्ती पर उतपादित होने वाले तसर सिल्ख की चमक और दूर तक फेलेगी रेशम वग्यानिक आरबी सिनहा कहते हैं कि जारकन के अलग प्रदेश बनने के बाद रेशम उतपादन में 23-24 कुणा तीज ही आई है और वृद ही आई है अभी यहाँ 2000 मिट्रिक टन से भी जादा रेशम का उतपादन होता है केंद्र सरकार के आँ बात के जाए तो केंद्र सरकार के और से संसद में रेशम उतपादन को लेकर पेश किये गए आखड़े के अनुसार 2017 से लेकर 2018 में जारकन में 227 मिट्रिक टन तसर उतपादन जबकि यहाँ 2018 और 2019 के बात के जाए तो यह मात्रा 2372 और 2019 से 20 के अगर बात के जाए तो यह मात्रा 2399 मिट्रिक टन रही हाला कि COVID के चलते पिछले दो सालों में यहाँ सिल्क उतपादन में कमी दर्च की गई है साल 2020 से 2021 में 2185 और 2021 से लेकर 22 में 1046 मिट्रिक टन रेशम का उतपादन हो पाया है इस साल राज्ये ने 3000 मिट्रिक टन रेशम उतपादन का लक्षे रखा है जारकन में उतपादित होने वाले तसर सिल्क की खास बात यह है कि यह पूरी तरह से नैचरल होता है इसके उतपादन में किसी तरह के कैमिकल का इस्तमाल नहीं होता तसर सिल्क का सबसे ज़्यादा उतपादन राज्ये की सराइकेला, खरसावा, पश्रिम, सिंग्भूम में हो रहा है तसर सिल्क के उतपादन के प्रकरिया के तीन चरण है सबसे पहले साल, अर्जुन और आसन के पेड़ो पर तसर के कीड़े छोड़े जाते हैं दूसरी चरण में ये निर्धारित समय में कीड़े कोकून की शकल धारन करते हैं और तीसरी चरण में कोकून की प्रोसेसिंग कर धागा निकाला जाता है तसर की खेटी ने जार खंट के जंजाते इलाको में 2,0,00 से जाधा लोगों को 1 हट तक आर्थिक आतमी देर भरता दी है इतने नहीं जार खंट की कई ये लागों में अहिंसा सिलक का उत्वादन is जा रहा है तो देखिए जिस तरीके से रक्षबंधन का तयोहार आ रहा है और उस तयोहार में रेशम के धागे हात में बाने जाते हैं अब आपको पता चल गया होगा कि ये रेशम के धागे कैसे बनते हैं और किस तरीके के ये धागे जारखन में पाये जाते हैं इस वीडियो में फिलाल इतने ही अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक शेर करना मत भूलेगा साथ ही हमारी चानल न्यूस नेशन को सब्सक्राइब कर ले और बैल आइकन को प्रेस करना ना भूले ताकि जब भी कोई नई अपडेट आए तो आपको तुरंट नोटिफिकेशन मिल जाए